Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, nursing officer की एक और वैकेंसी की अपडेट के साथ हम यहाँ पर आ चुके हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे देख सकते हैं, टोटल 152 वैकेंसी की नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी कर दी गई है। एक सौ बावन पदों के लिए वैकेंसी की नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी की गई है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे, साथ में ये बताएंगे कि वैकेंसी कहाँ से जारी की गई है, इसके अलावा और कौन-कौन सी वैकेंसी रहने वाली है, क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, लास्ट डेट क्या रहेगी, एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगी, ऑनलाइन अप्लाई एप्लीकेशन करना है या ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, इसकी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें और अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स, चलते हैं डायरेक्टली अपडेट पर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले यहाँ पे हम वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन दे देते हैं, कौन-कौन सी वैकेंसी है। तो इसमें आप देख सकते हैं, सबसे पहले नंबर एक पर दी गई नर्सिंग ऑफिसर की नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे जो दी गई है नर्सिंग ऑफिसर की 152 टोटल, यानी कि एक सौ बावन पदों के लिए वैकेंसी जारी की गई है। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसके बाद जो है लैब टेक्नीशियन की चार वैकेंसी यहाँ पे आप देख सकते हैं दी गई है। उसके अलावा और कौन सी वैकेंसी यहाँ पे इसकी लैब असिस्टेंट की वैकेंसी टोटल एक वैकेंसी है। You are category में Pharmacist की ग्यारह, ग्यारह वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली हैं। और इसके बाद देख सकते हैं जूनियर रेडियोग्राफर की पाँच वैकेंसी यहाँ पे दी गई हैं, ईसीजी टेक्नीशियन की तीन वैकेंसी हैं और रेफ्रेक्शनिस्ट की यहाँ पे दो वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। ऑडियोमेट्री असिस्टेंट की एक वैकेंसी है, फिजियोथेरेपिस्ट की दो वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली हैं, ओटी टेक्नीशियन की चार वैकेंसी हैं, ओटी असिस्टेंट की पाँच वैकेंसी हैं, ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट की दो वैकेंसी हैं, असिस्टेंट डाइटिशियन की भी एक वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है, पोस्टमार्टम टेक्नीशियन मार्चुरी टेक्नीशियन की दो वैकेंसी यहाँ पे आप देख सकते हैं दी गई है, मार्चुरी असिस्टेंट की एक वैकेंसी है, ड्रेसर की चार वैकेंसी है, प्लास्टर रूम असिस्टेंट की चार वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। तो टोटल इस तरह से आप देख सकते हैं सत्रह पदों के लिए यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी की गई है और विभिन्न वैकेंसियाँ यहाँ पे विभिन्न पदों के लिए वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई हैं। अब ये जो वैकेंसी निकाली गई है वो वैकेंसी निकाली कहाँ से गई, सबसे पहले इसकी इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको बता दें जो वैकेंसी निकाली गई है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये सारी वैकेंसी यहाँ पे जो दी गई हैं ये कहाँ से निकाली गई है आप देख सकते हैं। Tele communication consult consultants India limited की तरफ से वैकेंसी की एडवर्टीजमेंट यहाँ पे जारी की गई है। और ये वैकेंसी जो रहने वाली हैं आपकी इंदिरा गांधी हॉस्पिटल द्वारका न्यू दिल्ली में रहने वाली हैं। और ये वैकेंसी जो रहेंगी on contract for deployment outsourcing, तो यहाँ पे ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। और इसकी लास्ट डेट यहाँ पे आपको बताई गई, लास्ट डेट ऑफ सबमिशन तेरह सितंबर दो हज़ार चौबीस, यानी कि तेरह सितंबर तक यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। तो जिन भी कैंडिडेट्स को यहाँ पे अप्लाई करना है, ऑल इंडिया वैकेंसी है, कोई भी अप्लाई कर सकता है, जिस जो भी एलिजिबल हो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर अभी तक आपने फॉर्म नहीं फिल किया तो फिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो पोस्ट है वो आप देख सकते हैं नर्सिंग ऑफिसर की है। रिक्वायर क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, BSc nursing from recognised university और बीएससी Regular course in BSc nursing from a recognized university or institute or post basic BSc nursing from recognized institute. ठीक है, रजिस्टर्ड नर्स एंड मिडवाइफ, यानी कि आपने अगर जीएनएम भी मांगा गया है तो अगर आपने बीएससी नर्सिंग कर रखी है या फिर पीबी बीएससी नर्सिंग कर रखी है या फिर जीएनएम कर रखा है तो अप्लाई कर सकते हैं। तो इन सभी पोस्ट जो नर्सिंग की पोस्ट निकाली गई, ये सभी जो है क्वालिफिकेशन अगर आप क्वालिफाई हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट जो रखी गई है वो तीस साल रखी गई है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। एक्सपीरियंस कितना मांगा गया, वन ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया, मिनिमम फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस यहाँ पे होना चाहिए। और जो सैलरी आपकी रखी गई सड़सठ हज़ार तीन सौ पचास रुपये यहाँ पे सैलरी रखी गई है, तो बहुत ही ज़बरदस्त सैलरी रखी गई है यहाँ पे। तो ये आपकी फर्स्ट वैकेंसी हो गई। इसके बाद लैब टेक्नीशियन की चार वैकेंसी है, इसके लिए बी एम एल टी आपका होना या फिर जो है higher secondary secondary with science हो और डिप्लोमा इन एम एल टी हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट सत्ताईस साल रखी गई है, तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है और forty three thousand eight hundred salary इसकी यहाँ पे रखी गई है। इसी तरह से अगली वैकेंसी जो लैब असिस्टेंट की, यहाँ पे आप किसी क्वालिफिकेशन एक पोस्ट है सत्ताईस साल, ये देख सकते हैं, इसमें कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया, अड़तीस हज़ार दो सौ पचास रुपये सैलरी इसकी रखी गई है। Pharmacist की भी यहाँ पे जो वैकेंसी है ग्यारह वैकेंसी है, इसमें आप देख सकते हैं बैचलर डिग्री मांगी गई है और साथ में सत्ताईस साल एज लिमिट है, तो ये आप देख सकते हैं। या फिर आपने रजिस्टर्ड एंड Pharmacist है, सिलेक्टेड कैंडिडेट है to be registered in Delhi pharmacy council, यानी कि यहाँ पे दिल्ली फार्मेसी काउंसिल का आपके पास रजिस्ट्रेशन होना चाहिए और एक्सपीरियंस यहाँ नहीं मांगा गया। तैंतालीस हज़ार आठ सौ रुपये यहाँ पे इसकी सैलरी रखी गई है। जूनियर रेडियोग्राफर की भी यहाँ पे वैकेंसी रहने वाली है, इसकी क्वालिफिकेशन यहाँ पे दी गई, इसकी सैलरी आप देख सकते हैं अड़तीस हज़ार दो सौ पचास रुपये रखी गई है। ईसीजी टेक्नीशियन की भी तो तीन पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है। Matric pass with physics one of the subject from recognized university board school of equivalent और certificate in electronic from ITI any other recognized desirable qualification में degree in science with physics as one of the subject from recognized और नॉलेज ऑफ हिंदी आपका होना चाहिए। सत्ताईस साल एज लिमिट रखी गई है। Work experience of one years in handling ECG machine, एक साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है और अड़तीस हज़ार दो सौ पचास रुपये यहाँ पे इसकी आपकी सैलरी रखी गई है। इसके अलावा अन्य जो पोस्ट है उनकी भी क्वालिफिकेशन वगैरह यहाँ पे दी गई है। फिजियोथेरेपिस्ट की बात करें तो टोटल दो पोस्ट है। BSc oblique pre medical oblique H R higher secondary with science and diploma in physiotherapy होना आपके पास कंपलसरी है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बत्तीस साल एज लिमिट रखी गई, कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया। तिरपन हज़ार एक सौ रुपये यहाँ पर आपकी सैलरी रखी गई है। ओटी टेक्नीशियन की चार वैकेंसी, इसके लिए मेट्रिकुलेशन होना चाहिए, यानी कि टेन प्लस टू पास होना चाहिए और साथ में आपका operation room assistant course from recognized institute से हो और सत्ताईस साल की मिनिमम एज लिमिट रखी गई है। पाँच साल का एक्सपीरियंस ओटी में मांगा गया है, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। OT technician in operation theatre, C T S, neuro surgery, gastro surgery, C C C S S C S S D, anaesthesia, gas plant, अगर इन सब में कहीं आपका पाँच साल का एक्सपीरियंस तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अड़तीस हज़ार दो सौ पचास पे यहाँ पे आपकी सैलरी रखी गई है। ओटी असिस्टेंट की है, ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट की, सभी सब वैकेंसी की यहाँ पे डिटेल दी गई, आप सभी लोग इसमें देख सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। अब अप्लाई कैसे करना है, ऑनलाइन है या ऑफलाइन, इसकी इन्फॉर्मेशन हम आपको दे देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको नीचे आएंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे तो हाउ टू अप्लाई यहाँ पे दिया है। तो यहाँ पे दिया गया candidates will be required to apply online on T C I L website W W dot T C I L dot net dot in. ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट दी गई, यहाँ से जाकर आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। और ये फॉर्म आपका दो तारीख से स्टार्ट हो चुका था, दो नवंबर दो सितंबर से स्टार्ट है और लास्ट डेट इसकी तेरह सितंबर रखी गई। तो अभी दो तीन दिन का समय आपके पास है, अगर आप अभी तक आप अप्लाई नहीं किया तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे जो फीस रखी गई है वो आप देख सकते हैं, स्किल टेस्ट या इंटरव्यू के माध्यम से आपका यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा। और इसकी जो फीस रखी गई है वो दो हज़ार रुपये फ़ीस रखी गई है। S C S T E W S P W D candidate जो भी है उनको यहाँ पे फ़ीस में छूट दी गई है। और जो फीस सबमिट होगी आपकी डी डी के माध्यम से या फिर ऑनलाइन बैंक ट्रांसफ़र से आपके के माध्यम से आपको सबमिट करनी है। और डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेंगे आपके, जो फॉर्म फिल करेंगे उसमें अपलोडिंग डॉक्यूमेंट्स में आपका फ़ोटो आप अप्लीकेंट लगेगा, नहीं आपका फ़ोटो लगेगा, आधार कार्ड लगेगा, सर्टिफिकेट के लिए डे, डेट ऑफ बर्थ के लिए सर्टिफिकेट हाई स्कूल का लगेगा, educational qualification marksheets all years लगेंगी, जो भी आपने क्वालिफिकेशन ली है उसके सभी वर्षों की अंकसूचियाँ लगेंगी, डिग्री डिप्लोमा सर्टिफिकेट जो भी वो आपका लगेगा, experience certificate Delhi nursing council या पीएनसी का जो भी आपके पास अदर काउंसिल का सर्टिफिकेट वो आपका यहाँ पे लगने वाला है। साथ में आपका एक नोटराइज लगेगा अंडरटेकिंग एफिडेविट हंड्रेड रुपये स्टाम्प पेपर पर वो लगेगा, उसका फॉर्मेट नीचे दिया गया वो भी आपके अभी आपको दिखा देते हैं। और इसके अलावा जो भी रिलेवेंट डॉक्यूमेंट हैं वो आपको यहाँ पे लग जाएंगे। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, तो इंटरव्यू के माध्यम से या फिजिकल टेस्ट के माध्यम से आपका सिलेक्शन यहाँ पे किया जाएगा। ये सब ये चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। अंडरटेकिंग जो रहेगी, एफिडेविट जो रहेगा उसका फॉर्मेट ये दिया गया है, इसका मैटर भी यहाँ पे दिया गया, इसको आपको बनवाना पड़ेगा। तो ये पूरी अपडेट मैंने आपके साथ यहाँ पे शेयर कर दी है। आई होप ये वीडियो आप सभी कैंडिडेट्स के लिए इन्फॉर्मेटिव रहेगा। तो जो भी एलिजिबल और इच्छुक कैंडिडेट्स हैं अभी अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।